हरे कृष्ण। श्रीमान जितामित्र प्रभु जी के द्वारा लिखित श्री भगवान ने कहा, श्रीमद् भगवद गीता कथा रूप के अंतर्गत अध्याय संख्या एक, श्लोक संख्या 28 का पाठ, अनुवाद तथा व्याख्या इस प्रकार है। श्लोक। दृष्ट्वेमं स्वजनं कृष्ण युयुत्सुं समुपस्थितं सीदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यति। अनुवाद अर्थात अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, इस प्रकार युद्ध की इच्छा रखने वाले अपने मित्रों तथा संबंधियों को अपने समक्ष उपस्थित देखकर मेरे शरीर के अंग कांप रहे हैं और मेरा मुंह सूखा जा रहा है। भगवद गीता एक अट्ठाईस। अब प्रभु जी के द्वारा व्याख्या। इस श्लोक में अर्जुन अपने हृदय की भावना श्री कृष्ण के समक्ष प्रकट कर रहे हैं। भगवद गीता के इस प्रथम अध्याय को भी योग कहा गया है, क्योंकि इस अध्याय में अर्जुन अपने विचारों को श्री कृष्ण के समक्ष प्रकट कर रहे हैं। अर्जुन अत्यंत सरलता के साथ श्री कृष्ण से बात कर रहे हैं। सामान्यतया कोई व्यक्ति अपने मित्र से जितनी घनिष्ठता पूर्वक बातें कर सकता है, उतनी अन्यों से नहीं कर पाता। अपने से जो बड़े होते हैं उनसे अपने हृदय की सभी बातें बताना संभव नहीं है, क्योंकि व्यक्ति के मन में अपने बड़ों से कुछ भय बना रहता है। इसी प्रकार अपने से जो छोटे होते हैं उनसे भी अपने हृदय की सभी बातें बताना संभव नहीं है, क्योंकि व्यक्ति के मन में अपने छोटों से कुछ संकोच बना रहता है। परंतु जब दो मित्र एक दूसरे के समान होते हैं, तब वे एक दूसरे से अपने हृदय की बात कहने में न तो भय ही मानते हैं और न ही संकोच करते हैं। अर्जुन यहाँ पर श्री कृष्ण से अपनी स्थिति का वर्णन कर रहे हैं, क्योंकि वे श्री कृष्ण के मित्र हैं। श्रील रूप गोस्वामी ने दो मित्रों के बीच में प्रीति के छह लक्षण बतलाए हैं। एक, उपहार देना। दो, उपहार ग्रहण करना। तीन, अपने हृदय की बातें बतलाना। चार, हृदय की बातें पूछना। पाँच, कुछ भोजन लेना तथा छह, कुछ भोजन देना। यहाँ पर अर्जुन में प्रीति का तीसरा लक्षण प्रकट हो रहा है कि वे श्री कृष्ण से अपने हृदय की बातें बतला रहे हैं। यहाँ पर अर्जुन के शब्द हैं, दृष्ट्वेमं स्वजनम कृष्ण। अर्जुन ने यहाँ पर कृष्ण के नाम का प्रयोग किया है। श्रील प्रभुपाद बतलाते थे कि यदि ईश्वर का कोई मूल नाम है तो वह कृष्ण ही हो सकता है, क्योंकि कृष्ण शब्द की व्युत्पत्ति इस प्रकार है, कर्षति इति कृष्णः। जो व्यक्ति सभी को आकर्षित करे वह कृष्ण है।
जिस प्रकार चुंबक लोहे को आकर्षित करता है, उसी प्रकार कृष्ण सभी जीवों को आकर्षित करते हैं। श्रील प्रभुपाद ने जिस संकीर्तन आंदोलन को संपूर्ण विश्व में फैलाया, उसका नाम रखा अंतर्राष्ट्रीय श्री कृष्ण भावनामृत संघ। कुछ लोगों का सुझाव था कि इस हरे कृष्ण आंदोलन को संपूर्ण विश्व में फैलाने के लिए ईश्वर का कोई विशेष नाम न देकर इनका नाम, इसका नाम अंतर्राष्ट्रीय ईश भावनामृत संघ रखा जाए। परंतु श्रील प्रभुपाद ने इस बात पर ही जोर दिया कि इस संस्था का नाम अंतर्राष्ट्रीय श्री कृष्ण भावनामृत संघ ही होना चाहिए। श्री कृष्ण प्रत्येक व्यक्ति को आकर्षित करते हैं, यहाँ तक कि वे अपने शत्रुओं को भी आकर्षित करते हैं। एक प्रकार की, क्षमा कीजिए, इस प्रकार की एक घटना का वर्णन SHRIMADBHAGWATAM में हुआ है। जिस समय श्री कृष्ण मथुरा में कंस की रंगशाला में प्रवेश करते हैं तो वहां पर विभिन्न प्रकार के लोगों ने श्री कृष्ण को विभिन्न प्रकार के भावों में देखकर आकर्षण का अनुभव किया। श्रील शुकदेव गोस्वामी दस प्रकार के व्यक्तियों का वर्णन करते हैं, जिन्होंने दस प्रकार के विभिन्न रसों में श्री कृष्ण के प्रति आकर्षण का अनुभव किया। एक, रौद्र रस। कंस की रंगशाला के पांच मुख्य पहलवान थे, चाणूर, मुष्टिक, कूट, शल और तोशल। इन्हें कंस ने समझा दिया था कि वे कृष्ण बलराम के साथ कुश्ती लड़ने का बहाना करके कपटपूर्वक दोनों भाइयों की हत्या कर दें। परंतु जिस समय ये दोनों भाई उनके समक्ष पहुंचे तो इन पहलवानों को ये ऐसे दिखाई दिए मानो इनके शरीर वज्र के बने हुए हों। चूंकि ये पहलवान पत्थर जैसे शरीर वाले थे तथा इन्होंने सोचा था कि कृष्ण बलराम के फूल जैसे शरीर को ये आसानी से मसल डालेंगे, परंतु आश्चर्य, श्री कृष्ण बलराम के शरीर वज्र के समान सुदृढ़ थे। वज्र के सामने जब पत्थर टकराते हैं तो वज्र की कोई भी हानि नहीं होती है, परंतु पत्थर चूर्ण हो जाते हैं। इस प्रकार इन पहलवानों ने श्री कृष्ण के प्रति रौद्र रस में आकर्षण का अनुभव किया। दो, अद्भुत रस। मथुरा के सामान्य निवासियों को श्री कृष्ण तथा बलराम अत्यंत विचित्र लग रहे थे। उनका रूप अत्यंत विचित्र था। उनके शरीर का रंग भी अत्यंत विचित्र था। उन दोनों का चरित्र भी विचित्र था। मथुरा के निवासी उनकी चाल ढाल तथा उनके वस्त्रों को देखकर विस्मित हो रहे थे, क्योंकि इसके पूर्व उन्होंने ऐसे बालक अपने जीवन में कभी भी नहीं देखे थे। इस प्रकार मथुरा वासियों ने श्री कृष्ण के प्रति अद्भुत रस में आकर्षण का अनुभव किया।
तीन, श्रृंगार रस। मथुरा की युवतियों ने श्री कृष्ण को साक्षात कामदेव के समान देखा। उनकी दृष्टि श्री कृष्ण के जिस अंग पर पड़ती थी, वहां से उनकी दृष्टि हटती ही नहीं थी। इस प्रकार ये युवतियां श्री कृष्ण के संपूर्ण सौंदर्य का दर्शन न कर पाने के कारण अत्यंत अतृप्त थी। ये स्त्रियां गोपियों के सौभाग्य की सराहना करने लगी, जो श्री कृष्ण का वृंदावन में निरंतर दर्शन करती रहीं। इस प्रकार युवतियों ने श्री कृष्ण के प्रति श्रृंगार रस में आकर्षण का अनुभव किया। चार, हास्य रस। श्री कृष्ण के बाल सखा श्री कृष्ण को अपना स्वजन मानकर इस बात पर हंस रहे थे कि मथुरावासी किस प्रकार श्री कृष्ण को देखकर विस्मित हो रहे हैं। श्री कृष्ण के सखागण अपने को श्री कृष्ण के ही समान समझते थे, अतः उन्हें इस बात पर हंसी आ रही थी कि श्री कृष्ण यद्यपि उन्हीं के समान अशिक्षित तथा गांव के निवासी हैं, परंतु यहाँ पर बड़े-बड़े शिक्षित तथा नगर निवासीगण श्री कृष्ण से प्रभावित हो रहे हैं। इस प्रकार सखाओं ने श्री कृष्ण के प्रति हास्य रस में आकर्षण का अनुभव किया। पाँच, वीर रस। कंस ने जिन सामंत राजाओं को इस उत्सव में बुलाया था, वे कृष्ण बलराम को देख रहे थे कि ये कितनी निर्भीकता के साथ रंगभूमि में प्रवेश कर रहे हैं। यद्यपि कंस ने इनको मार डालने के लिए अत्यंत भयानक व्यवस्थाएं की थी, परंतु ये दोनों बालक प्रत्येक संकट का निर्भीक होकर सामना करने के लिए तैयार हैं। इस प्रकार राजाओं ने श्री कृष्ण के प्रति वीर रस में आकर्षण का अनुभव किया। छह, करुण रस। यहाँ पर श्री कृष्ण के माता-पिता के समान अनेक स्त्री पुरुष थे, जिन्होंने कंस की रंगशाला में श्री कृष्ण बलराम को अत्यंत भयंकर संकटों से घिरा हुआ देखा। वे सोच रहे थे कि ये दोनों बालक अत्यंत कोमल व्यवहार के योग्य हैं। यहाँ पर इन बालकों के साथ अत्यंत कठोर व्यवहार किया जा रहा है। इस प्रकार वरिष्ठ स्त्री पुरुषों ने श्री कृष्ण के प्रति करुण रस में आकर्षण का अनुभव किया। सात, भयानक रस। वहां पर कंस ने श्री कृष्ण को साक्षात अपनी मृत्यु के रूप में देखा। जीवन भर निर्दोष प्राणियों के प्रति वह जितना भयानक व्यवहार करता रहा, उतने ही भयानक श्री कृष्ण उसे दिखाई दे रहे थे। माता देवकी कंस के व्यवहार से जितना अधिक भयभीत थी, उतना ही अधिक कंस भी श्री कृष्ण से भयभीत हो रहा था। इस प्रकार कंस ने श्री कृष्ण के प्रति भयानक रस में आकर्षण का अनुभव किया। आठ, वीभत्स रस।
वहाँ पर कुछ ऐसे भी मूर्ख थे जो श्री कृष्ण को मथुरा में उत्पात करने वाला समझते थे। श्री कृष्ण ने मथुरा के राजा कंस का सम्मान नहीं किया, इस कारण से वे उद्विग्न हो रहे थे। श्री कृष्ण ने कुवलयापीड़ नामक हाथी को मार दिया था तथा यज्ञ में जिस धनुष की पूजा होनी थी उस धनुष को भी तोड़ दिया था। इस कारण से वे श्री कृष्ण को अशिष्ट समझ रहे थे और इससे भी अधिक अशिष्टता का अनुभव उन्होंने उस समय किया जिस समय श्री कृष्ण हाथी के खून से सने हुए दांत को अपने कंधे पर रखकर सभा के अंदर आए। इस प्रकार मूर्खों ने श्री कृष्ण के प्रति विभत्स रस में आकर्षण का अनुभव किया। नौ, शांत रस। वहाँ पर कुछ ऐसे भी योगी थे जो इस संसार के बंधन तथा दुखों से छूटना चाहते थे। उन्होंने श्री कृष्ण को उस परम तत्व के रूप में देखा जिसके दर्शन से उनकी तीनों प्रकार के तापों की व्यथा शांत हो रही थी। श्री कृष्ण का दर्शन उनके लिए उस वर्षा के समान था जो संसार रूपी जंगल में विविध प्रकार के दुख रूपी अग्नि को शांत कर रही थी। इस प्रकार योगियों ने श्री कृष्ण के प्रति शांत रस में आकर्षण का अनुभव किया। दस, दास्य रस। वहाँ पर जो वृष्णिवंशी थे उन्हें पता था कि श्री कृष्ण ही उनके स्वामी हैं। उन्हें यह रहस्य ज्ञात था कि श्री कृष्ण के आदेश से ही उन्हें मथुरा से गोकुल भेजा गया है। श्री कृष्ण को देखकर वे उत्सुक हो उठे कि इस समय श्री कृष्ण उन्हें जो भी आदेश देंगे वे अविलंब उस आदेश का पालन करेंगे। इस प्रकार वृष्णिवंशियों ने श्री कृष्ण के प्रति दास्य रस में आकर्षण का अनुभव किया। इस श्लोक में अर्जुन श्री कृष्ण से अपने स्वजनों के प्रति आसक्ति का वर्णन कर रहे हैं। इस आसक्ति के कारण अर्जुन के शरीर में दो प्रकार के परिवर्तन इस श्लोक में बतलाए गए हैं। एक, शरीर में कंपन हो रहा है और दो, मुख सूख रहा है। इस श्लोक में श्रील प्रभुपाद ने इसका कारण अर्जुन के हृदय की कोमलता बतलाई है। गीता के सोलहवें अध्याय के प्रथम तीन श्लोकों में जो 26 दिव्य गुण बतलाए गए हैं, उनमें से अठारहवां गुण मार्दव है, जिसका अर्थ है कोमलता। इसके विपरीत इसी अध्याय के चौथे श्लोक में भगवान आसुरी लक्षणों का वर्णन करते हैं। उन लक्षणों में से एक है पारुष्य, जिसका अर्थ है कठोरता। इससे पता चलता है कि अर्जुन की कोमलता एक दिव्य गुण है। असुरों में यह कोमलता नहीं होती। SHRIMADBHAGWATM में हम देखते हैं कि कंस अपने ही स्वजनों के प्रति कितना कठोर व्यवहार करता है। उसने अपनी ही बहन देवकी तथा बहनोई वसुदेव जी को कारागार के अंदर बंद कर दिया तथा अपने ही हाथों से देवकी के नवजात शिशुओं की हत्या करता रहा। इस कार्य में कंस के पिता उग्रसेन ने कंस का विरोध किया तो कंस ने अपने ही पिता को कारागार में बंद कर दिया। इसी प्रकार हिरण्यकशिपु ने भी अपने ही पुत्र प्रहलाद महाराज को मार डालने के लिए अनेकों उपाय किए तथा अंत में अपने हाथ में तलवार लेकर स्वयं ही प्रहलाद महाराज की हत्या करने के लिए तैयार हो गया। इस प्रकार के अनेक उदाहरण हैं जिनमें आसुरी स्वभाव के लोग अपने स्वजनों के साथ कठोर व्यवहार करते हैं, परंतु चूंकि अर्जुन में इस प्रकार की कठोरता नहीं है, इसीलिए भगवान ने उक्त अध्याय के पांचवें श्लोक में कहा है, मा शुचः संपदं दैवीम् अभिजातोऽसि पांडव। अर्थात हे पांडुपुत्र, तुम चिंता न करो, क्योंकि तुम दैवी गुणों से युक्त होकर जन्मे हो। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, भगवान कृष्ण अर्जुन को यह कहकर प्रोत्साहित करते हैं कि वे आसुरी गुणों के साथ नहीं जन्मे हैं। युद्ध में उनका सम्मिलित होना आसुरी नहीं है, क्योंकि वे उसके गुण दोषों पर विचार कर रहे थे कि भीष्म तथा द्रोण जैसे प्रतिष्ठित महापुरुषों का वध किया जाए या नहीं। अतएव वे न तो क्रोध के वशीभूत होकर कार्य कर रहे थे, न झूठी प्रतिष्ठा या निष्ठुरता के वशीभूत होकर। अतएव वे आसुरी स्वभाव के नहीं थे। क्षत्रिय के लिए शत्रुओं पर बाण बरसाना दिव्य माना जाता है। अतएव वे आसुरी स्वभाव के नहीं थे। क्षत्रिय के लिए शत्रु पर बाण बरसाना दिव्य माना जाता है और ऐसे कर्तव्य से विमुख होना आसुरी। अतएव अर्जुन के लिए शोक करने का कोई कारण न था। जो कोई भी जीवन के विभिन्न आश्रमों के विधानों का पाल, पालन करता है, वह दिव्य पद पर स्थित होता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि अर्जुन के अंदर अपने स्वजनों के प्रति कोमलता स्वाभाविक है, परंतु समय, स्थान तथा परिस्थिति के अनुसार कभी-कभी भक्तों को अपने स्वजनों के प्रति भी कठोरता का व्यवहार करना पड़ता है, परंतु भक्त उस समय इस इस बात पर विचार करता है कि उसे अपने स्वजनों के प्रति कितनी कठोरता का व्यवहार करना है, ताकि कठोरता आवश्यकता से कम भी न हो और आवश्यकता से ज़्यादा भी न हो। भगवान श्री राम को भी अपने स्वजनों के प्रति कठोर होना पड़ा। महापवित्र सीता का त्याग करना अत्यंत कठोरता का कार्य था, परंतु कुछ ऐसी ही स्थिति थी कि राम ने सीता का त्याग कर दिया। इसी प्रकार लक्ष्मण जी का भी श्री राम ने त्याग किया, क्योंकि श्री राम की सेवा में ही अपना संपूर्ण, क्षमा कीजिए, जिन्होंने श्री राम की सेवा में ही अपना संपूर्ण जीवन लगाया था। श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि यद्यपि भगवान तथा उनके भक्तों में कमल से भी अधिक कोमलता होती है, परंतु कभी-कभी वे वज्र से भी अधिक कठोर हो जाते हैं। जिस प्रकार से भक्तों में कोमलता तो स्वाभाविक होती है, परंतु कभी-कभी उन्हें कठोर बनना पड़ता है। उसी प्रकार असुरों में कठोरता तो स्वाभाविक होती है, परंतु कभी-कभी वे कोमल हो जाते हैं। कंस देवकी के प्रति पहले तो अत्यंत कोमल था, परंतु जैसे ही उसने यह सुना कि देवकी का आठवां पुत्र कंस की हत्या करेगा, उसकी कोमलता समाप्त हो गई। हिरण्यकशिपु प्रहलाद महाराज के प्रति पहले तो अत्यंत कोमल था, परंतु जैसे ही उसने देखा कि प्रहलाद महाराज विष्णु का गुणगान नहीं छोड़ रहे हैं, वह तुरंत कठोर हो गया तथा उसने प्रहलाद महाराज को अपनी गोद से नीचे पृथ्वी पर फेंक दिया। इस प्रकार हम देखते हैं कि यद्यपि अर्जुन के अंदर कोमलता स्वाभाविक है, परंतु उन्हें भगवान के उपदेशों के अनुसार अपनी कोमलता को वश में करके कठोर बनना होगा। परंतु यह कठोरता स्वाभाविक नहीं है, यह कठोरता परिस्थिति के अनुसार स्वीकार की गई है। श्री राम का व्यवहार रावण के प्रति अत्यंत कठोर था, परंतु रावण की मृत्यु के बाद श्री राम अत्यंत कोमल हो गए तथा उन्होंने विभीषण को आदेश दिया कि वे लक्ष्मण जी के साथ लंका में जाकर रावण की अंत्येष्टि क्रिया अत्यंत सम्मान के साथ करें। इस महाभारत के युद्ध में भी हम देखते हैं कि कौरवों की मृत्यु के बाद श्री भगवान के आदेश से पांडवों ने अत्यंत सम्मान के साथ कौरवों के दाह कर्म संस्कार किए। अब इस श्लोक में हम स्वजन शब्द पर विचार करेंगे। स्व का अर्थ है अपना तथा जन का अर्थ है व्यक्ति। इस प्रकार स्वजन का अर्थ हुआ अपना व्यक्ति। वास्तव में तो समस्त जीवात्माओं के स्वजन श्री कृष्ण ही है, क्योंकि वे सभी जीवों के हृदय में विराजमान परमात्मा हैं। हम यदि सुअर या कुत्ते की भी योनि में जन्म लेते हैं तो भी श्री कृष्ण हमारा साथ नहीं छोड़ते। कोई व्यक्ति यदि किसी एक जन्म में हमारा स्वजन बन सकता है, परंतु श्री कृष्ण तो हमारे जन्म जन्म के स्वजन है।
इस भौतिक संसार में लोग सदा स्वजनों की प्रसन्नता के लिए कर्म करते रहते हैं, परंतु वे जिन्हें अपना स्वजन समझते हैं वे तो वास्तव में पराये हैं, और जिन भगवान को लोग पराया समझते हैं वे ही वास्तव में हमारे स्वजन हैं। SHRIMADBHAGWATAM में कहा गया है, न ते विदुः स्वार्थ गतिम हि विष्णु, अर्थात वे यह नहीं जानते हैं कि उनका असली स्वार्थ विष्णु की प्रसन्नता में है। स्वजन का ही दूसरा अर्थ आत्मा है। श्री कृष्ण को समस्त प्राणियों का आत्मा कहा जाता है। इसी कारण श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के प्रयास के द्वारा हमें प्रसन्नता का अनुभव होता है तथा श्री कृष्ण को कष्ट पहुंचाने के प्रयास के द्वारा हमें कष्ट का अनुभव होता है। ब्रजवासीगण सदा श्री कृष्ण को सुख पहुंचाने का प्रयास करते हैं, इसीलिए वे सदा सुखी रहते हैं। वे सदा श्री कृष्ण की रक्षा करने का प्रयास करते हैं, इसलिए उनकी रक्षा होती है। परंतु पूतना, अघासुर, बकासुर आदि असुरगण ने श्री कृष्ण का विनाश करने का प्रयास किया, इसलिए उनका विनाश हो गया। अर्जुन ने जिन्हें अपना स्वजन समझा है, वास्तव में वे उनके स्वजन नहीं हैं, परंतु श्री कृष्ण जो उनके रथ पर स्थित हैं, वे ही वास्तव में अर्जुन के स्वजन हैं। अतः अर्जुन को केवल श्री कृष्ण की प्रसन्नता के ही लिए कार्य करना चाहिए, जबकि अर्जुन इस बात को भूलकर मिथ्या स्वजनों की प्रसन्नता के लिए कार्य करना चाहते हैं। यही अर्जुन की अशांति का कारण है। संपूर्ण गीता का उद्देश्य यही है कि श्री कृष्ण को प्रसन्न किया जाए, श्री कृष्ण को ही समर्पण किया जाए, श्री कृष्ण की ही सेवा की जाए तथा श्री कृष्ण का ही गुणगान किया जाए। HareKrishna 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 कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण इति।